हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा लेसन है van marg में। van marg में संकलित छंद गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित कवितावली से लिया गया है। यहाँ पर सीता जी अपने पति रामचंद्र जी के साथ चौदह साल के लिए वन की ओर प्रस्थान कर रही है। रामचंद्र जी को चौदह साल का वनवास मिला है और उनके साथ उनके छोटे भाई लक्ष्मण भी वन की ओर जा रहे हैं। तो यहाँ पर पहले छंद में गोस्वामी तुलसीदास जी ने सीता जी की व्याकुलता का वर्णन कह, करते हुए कहा है कि पुरते निकसी रघुवीर बधु। तो नगर से निकलकर रघुवीर बधु सीता जी धरी धीर दे मग में डग दुए, मतलब बहुत ही धैर्य के साथ रास्ते में दो कदम चलती है। मग में मतलब रास्ते में, और डग मतलब होता है कदम, दुए मतलब दो। तो नगर से निकलकर सीता जी रास्ते में दो कदम चलती है। झलकी भरी भाल कनी जलकी, तो उनके सर पर पसीने की बूंदें झलकने लगती है। यहाँ पे जो झलकी है इसका मतलब होता है झलकना, भाल मतलब होता है हमारा कपाल या सर, कनी मतलब होती है बूंदे, जल की बूंदे मतलब पसीने की बूंदे, ठीक है। पूठ सूखी गए मधुराधर वे, मतलब उनके जो मधुर अधर है वो भी सूख गए, मतलब उनके जो कोमल ओठ है, उनके जो कोमल होठ है वो भी सूख गए हैं। फिर पूछती है, फिर बूझती है मतलब फिर पूछती है, चलनो अब कहती, फिर अपने पति रामचंद्र जी से पूछती है, चलनो अब कहती मतलब और कितना चलना होगा, चलनो अब कहती और कितना चलना होगा। पर्णकुटी कहिरो कित हुए, पर्णकुटी मतलब झोपड़ी, कहिरो मतलब कहाँ बनाएंगे, कित हुए कहाँ बनाएंगे, मतलब झोपड़ी आप कहाँ बनाएंगे, कित मतलब कहाँ, कहिरो मतलब बना बनाएंगे, ठीक है। तो सीता जी आतुरतावश पूछती है कि और कितना चलना होगा और झोपड़ी आप कहाँ बनाएंगे। तिया की ला लखी आतुरता, मतलब तिया की मतलब पत्नी, सीता जी की आतुरता, आतुरता को देखकर, लखी मतलब देखकर, पिया की अखियाँ मतलब रामचंद्र की अखियाँ अति चातुर सॉरी अति चारू, अति चारू मतलब बहुत ही सुंदर मनोहर, उनकी जो रामचंद्र जी की आंखें हैं बहुत ही सुंदर है। चली जल चुए, उनकी सुंदर आंखों से क्या हुआ, जल बहने लगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ, मतलब तिया की लखी आतुरता पिय की, मतलब सीता जी की आतुरता को देखकर अखियाँ अति चारू जली चली जल चुए, मतलब रामचंद्र जी की सुंदर आंखों से, नेत्रों से आंसू बहने लगते हैं। तो चलिए फिर से रिवाइज करते हैं इसको।
पुरते निकसी रघुवीर धरी धीर दय मग में डग द्वे, मतलब सीता जी नगर से निकलकर रास्ते में अभी दो कदम चली ही थी कि उनके सर पर पसीने की बूंदें झलकने लगती हैं और उनके मधुर अधर भी सूख जाते हैं। मतलब वो इतनी कोमलांगी होती है, इतनी सुकुमार होती है कि बस रास्ते में दो कदम चलती ही है कि उनके जो उनके सर पर पसीने की बूंदें झलकने लगती है और उनके जो कोमल होठ होते हैं वो सूख जाते हैं। फिर वो व्याकुल होकर अपने पति से पूछती है कि और कितना चलना होगा और आप पर्ण कुटी कहाँ बनाएंगे, मतलब कुटिया, रहने की कुटिया जो झोपड़ी होगी वो आप कहाँ बनाएंगे। पत्नी की आतुरता को देखकर श्री रामचंद्र जी की सुंदर नेत्रों से क्या होते हैं, आंसू बहने लगते हैं। तो ये हमारा पहले छंद का प्रसंग था। दूसरा हम लोग एक्सप्लेन करते हैं अभी। दूसरे छंद में गोस्वामी तुलसीदास ने वन मार्ग में चलते हुए राम, लक्ष्मण और सीता के अनुपम सौंदर्य से मोहित एक ग्राम वधू, ठीक है, एक ग्रामीण महिला के भावनात्मक प्रतिक्रिया का या भावनात्मक रूप का वर्णन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्राम, एक ग्रामीण महिला जब श्री रामचंद्र जी, सीता जी और लक्ष्मण जी वन की तरफ जा रहे थे, उनको देखकर एक ग्रामीण महिला बहुत भावुक होती है और अपने सहेली से शिकायत करते हुए कहती है कि रानी मैं जानी अयानी महा। वो बोलती है कि मैं जानती हूँ जो रानी है, रानी यहाँ रानी कैकेयी के बारे में बात किया गया है, ठीक है। रानी कैकेयी के वजह से ही रामचंद्र जी को वनवास जाना पड़ा था, आप लोग को ये बात पता ही होगी, ठीक है। तो वो बोलती है मैं जानती हूँ कि रानी कैकेयी बहुत अज्ञानी है, अयानी मतलब बहुत अज्ञानी, ठीक है। पबी पाहनहु तय कठोर हियो है, मतलब उनका जो हृदय है वो क्या है, पबी मतलब वज्र और पाहनु मतलब पत्थर, पत्थर से, वज्र और पत्थर से भी अधिक कठोर उनका हृदय है, ठीक है। राजहु काजू अकाजू न जानियो, वो बोलती है कि जो राजा है, यहाँ पे राजा किनको कहा गया है, रामचंद्र जी के पिता को, महाराज दशरथ, ठीक है। यहाँ पे राजा महाराज दशरथ के बारे में बात की गई है। वो बोलती है कि जो राजा है वो भी क्या है, बहुत अज्ञान है, उनको भी अपने धर्म अधर्म का, अपने कर्तव्य का या अपने अकर्तव्य का ज्ञान नहीं है, ठीक है। कहियो तियो तियो को जेही कान कियो है, ठीक है। वो बोलती है कि पत्नी, तियो को मतलब पत्नी, पत्नी के कहने पर, मतलब रानी कैकेयी के कहने पर उन्होंने ऐसा अन्याय किया है। उनको अपने मतलब अपने कर्तव्य और अकर्तव्य का भी ज्ञान नहीं है, जो अपनी पत्नी के कहने पर रामचंद्र जी को वनवास दे दिए, इतना बड़ा अन्याय कर दिए हैं, ठीक है। ऐसी मनोहर मूर्ति ए बोलती हैं कि इतनी सुंदर मनोहर रूप वाले ये लोग हैं, इतनी इनकी जो रूप है इतनी मनोहर है, इतनी मनोहर मूर्ति मतलब इतने मनोहर रूप वाले हैं, इतने रूपवान हैं। बिछड़ो कैसे प्रियतम लघु जियो है। वो बोलती हैं कि इतने मनोहर रूप वालों से उनके प्रियतम मतलब उनके प्रियजन, उनके जो रिलेटिव है, सगे संबंधी हैं, वो बिछड़ के कैसे जी रहे होंगे, इनसे अलग होकर, इनसे दूर होकर वो कैसे जी रहे होंगे, क्योंकि वो रोज़ हर दिन सुबह शाम इनको देखते होंगे और अब जब उनके साथ नहीं हैं तो वो कैसे जी रहे होंगे, ठीक है। आखिन में सखी राखी जोगु, वो अपने सखी से फिर बोलती है, सहेली से बोलती है, आखिन में सखी मतलब आँखों में रखने योग्य ये जो लोग हैं, ये लोग क्या है, आँखों में रखने योग्य हैं। मतलब राम सिया लक्ष्मण इतने मनोहर है, इतने मनोहर हैं, उतने रूपवान है कि जो उनको क्या है, आँखों में रख सकते हैं, आँखों में रखने योग्य हैं, ठीक है। इन्हीं इन्हें किमी वनवास दियो, इन्हें क्यों वनवास दियो है, मतलब इतने रूपवान हैं, आँखों में रखने योग्य मनुष्य को, आँखों में रखने योग्य व्यक्तियों को क्यों वनवास दिया गया है, ठीक है। तो चलिए एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी ग्रामीण वधू के माध्यम से बोलते हैं कि रानी कैकेयी बहुत अज्ञानी है और उनका हृदय क्या है, कठोर, पत्थर पत्थर और वज्र से भी अधिक कठोर है, ठीक है। राजा को भी अपने कर्तव्य और अकर्तव्य का ज्ञान नहीं है, जिन्होंने सिर्फ अपनी पत्नी के कहने पर श्री रामचंद्र जी को वनवास दे दिया। ऐसी मनोहर मूर्ति है। वो बोलती हैं कि मतलब इतने सुंदर रूप वाले लोग हैं, इनसे बिछड़ कर इनके प्रियतम लोग, इनके प्रियजन कैसे जी रहे होंगे, ठीक है। जो आँखों में रखने योग्य है, इन्हें क्यों वनवास दिया गया है। सो, इसी के साथ हमारा दूसरा छंद भी कंप्लीट होता है। अगर आपको इन दोनों छंदों से रिलेटेड कोई भी डाउट है या कोई लाइन आपको समझ में नहीं आई है या कोई वर्ड समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और जो इसका दूसरा पार्ट है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। और हाँ, अगर आप लोगों को क्वेश्चन आंसर्स की ज़रूरत है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करें ताकि मैं आप लोगों के लिए questions answers भी बना सकूँ।
ठीक है। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, share and subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और बेसिकली आप अपने फ्रेंड्स और जो भी Class 10 के बच्चे हैं उनसे शेयर करें, क्योंकि मैं हिंदी का सारा कोर्स ही यहाँ पे कराऊंगी, तो हिंदी की टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। बस मेरे चैनल पे बने रहिए और देखते रहिए और जो भी आपका डाउट है मुझसे शेयर कीजिए, और ताकि मैं सारे डाउट्स को क्लियर कर सकूं। मैं यहाँ पे एक क्वालिटी वर्क ही करने आई हूँ, तो please support me and share my channel. Thank you, bye bye.